Students good evening. PARAVET के डिजिटल प्लेटफॉर्म से आपको नई भर्ती के लिए काफ़ी कुछ पढ़ाया जाएगा, काफ़ी कुछ सिखाया जाएगा और संभवतया उन सभी बिंदुओं को हम कवर करेंगे जिनसे सिलेक्शन होता है। समय से मोटिवेशन, समय पर हमारे टेस्ट होंगे। त्योहारी माहौल लगभग समाप्त हो चुका है और पशुधन सहायक या पशुधन निरीक्षक के 2000 से अधिक पद आपके सामने हैं। आपके लिए एक एक मिनट अब अमूल्य होती जा रही है। चूँकि अगर गवर्नमेंट जॉब पशुपालन के विद्यार्थियों को, खासकर डिप्लोमा वर्ग के जो विद्यार्थी हैं उनको लेना है, तो राजस्थान में शायद इससे बेहतर मौका आगे शायद ही कभी आए। अभी तक तो आया नहीं था इतने पदों पर। और चूँकि दिन प्रतिदिन कंपटीशन इतना बढ़ रहा है कि सरकारी नौकरी लगभग एक सपना रह गई है, तो आप लोगों को 2025 में आने वाली बहुप्रतीक्षित परीक्षा के लिए कमर कस लेनी है। अच्छी तैयारी के लिए, सटीक तैयारी के लिए अभी से मेहनत शुरू कर देनी है। जो टाइम गंवाता जाएगा उसका सिलेक्शन लगभग धीरे-धीरे दूर होता जाएगा। आपको अपने लिए एक सीट निश्चित करने के लिए एक विशेष स्ट्रेटजी आपको बनानी पड़ेगी पढ़ाई की। और ज़्यादातर बच्चे अच्छे गाइड के अभाव में असफल हो जाते हैं। ज़रूरी नहीं है सभी बच्चे ऑफलाइन कोचिंग्स लेते हैं, अधिकांश बच्चे घर पर सेल्फ स्टडी करते हैं, कुछ बुक्स का सहारा लेते हैं, कुछ कोचिंग्स के नोट्स का सहारा लेते हैं और वो भी सेलेक्ट होते हैं। ज़रूरी नहीं है कि सभी ऑनलाइन ले, ज़रूरी नहीं है सभी ऑफलाइन ले। पढ़ाई के अपने अपने तरीके होते हैं, धीरे-धीरे अपने में इंप्रूवमेंट करना होता है। लेकिन एक किसी संस्थान विशेष पर हमको पूर्णतया डिपेंड नहीं रहना है। हमको अवेलेबल जितनी भी बुक्स होती हैं उनमें से खास खास चीज़ों को लेकर के हमको खुद का अपना डाटा तैयार करना है, खुद के अपने नोट्स तैयार करने हैं। और यदि वो संभव नहीं हो और जिनकी पहले से तैयारी है उसको शार्प करने के लिए बच्चों को अधिक से अधिक टेस्ट देना जरूरी है। अभ्यास निरंतर होता रहेगा, आपकी सिलेक्शन के चांस उतने ही बढ़ेंगे। लगातार बोर्ड के द्वारा काफ़ी कुछ परिवर्तन किया जा रहा है पेपर पैटर्न में, और पेपर पैटर्न को लेकर के हम आपको पहले से आगाह कर रहे हैं कि लगातार पता नहीं कब ऐसा पेपर बन जाए जिसमें 60 से 70 परसेंट क्वेश्चन सही करने में पसीने छूट जाएं। तो कोई भरोसा नहीं है पेपर सेटर का, क्योंकि हमारे लिए तो एक मौका कई सालों में आता है और हो सकता है किसी का, सभी की पारिवारिक स्थितियां ऐसी नहीं होती है कि वो हमेशा अच्छे अच्छे शहरों में, बड़े बड़े शहरों में कोचिंग्स लेते रहें। इसलिए किसी के लिए ये मौके फर्स्ट एंड लास्ट भी होते हैं। तो ऐसे बच्चों को सीरियसली नहीं होना, सटीक और अपनी खुद का एक लक्ष्य बना करके और तैयारी करनी होती है। PARAVET INSTITUTE के द्वारा आपको online classes live from classroom दिए जा रहे हैं, जिनका वर्तमान समय सुबह छः बजे से है। शुरुआती पशुपालन एवं पशु चिकित्सा की कक्षाएं रहेंगी और इसमें कुछ डाउट सेशंस भी आपके लिए रखे जाएंगे। नियमित रूप से साप्ताहिक टेस्ट आपको दिए जाएंगे। वो सब सब देते हैं तो भैया सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता है। आप लोगों को खुद को तरीके से मेहनत करने की आवश्यकता है। जो बार-बार बच्चे असफल हुए हैं पिछले दो तीन भर्तियों में, वो बच्चे भी अपना लास्ट मौका एक तरह से आजमा कर देखना चाहते हैं। तो उन विद्यार्थियों के लिए मैं कहूँगा कि जो नोट्स उनके पास पुराने हैं उन्हीं नोट्स को एक बार रिकॉल करें और रिवीजन का एक फंडा अपनाएं। उसमें कोई नई चीज़ आपको दिखे उस टॉपिक से रिलेटेड, उसको आप ऐड कर दें। अगर आपको किसी पॉइंट में कंफ्यूजन लग रहा है तो आप किसी भी ट्यूटर से या हमसे आप संपर्क कर सकते हैं व्हाट्सएप पर, तो आपका जो टाइम है उसमें आपका बच जाएगा और बिना काम का जो कंफ्यूजन लगातार बना रहता है वो दूर होगा। ऐसी कोई हमारी पढ़ाई नहीं है जिसमें बहुत ज़्यादा कोई मैथमेटिक्स हो या बहुत ज़्यादा इस तरह की समझने की चीज़ें हों।
हमको सिर्फ और सिर्फ जो ज्ञान है, जो नॉलेज है, उसको एकत्रित करना है और एकत्रित इस प्रकार से करना है कि हम उसका वन वर्ड में हम उसका आंसर दे सकें, हमको उसके ऑप्शन की ज़रूरत नहीं पड़े। अगर आपको ऑप्शंस की ज़रूरत पड़ती है तो आप कंफ्यूज होंगे, क्योंकि ऑप्शंस जो एग्जामिनर होता है वो ऑप्शंस लगभग इतने सटीक दे देता है कि आपको याद होते हुए भी गलत हो जाता है क्वेश्चन। ये कई बार देखा गया है। तो अपनी तैयारी को इस प्रकार से रखिए कि जैसे हमें कहीं पढ़ाना है। और ग्रुप स्टडी आप एक तरह से इसको बेहतर कर सकते हैं, क्वेश्चंस आप आपस में पूछ करके। और अभी जो सिलेबस चेंज का जो माहौल चल रहा है, तो देखिए दस सब्जेक्ट आपके पशुपालन के हैं, दस सब्जेक्टों को ही चेंज करने से रहा, राजस्थान जीके को कोई हटाने से रहा। तो कुछ बच्चे जो लगातार इसी चीज को दिमाग में रख रहे हैं कि सिलेबस चेंज होगा, सिलेबस चेंज होगा, जो होगा हो जाएगा, जो होगा सबके लिए होगा। ये छोटी-छोटी चीजों को एक तरह से मनोवैज्ञानिक ढंग से दिमाग में उतार लेना और इस प्रकार से अपने आप को मेन जो अपना एम है उसे डाइवर्ट कर देना, ये आपको सफलता से दूर ले जाते हैं। तो आपको इन छोटी-छोटी चीजों से हटना है, ये डिस्टरबेंस है, ये अपनी शांति में जो जुड़ेगा वो सबके लिए जुड़ेगा। कोई आप में से अलग से अध्ययन नहीं करके आया है, लगभग समान से पैटर्न से आपने पढ़ाई की है, या कोई बारहवीं पास होगा या कोई ग्रेजुएट होगा, साथ में डिप्लोमा होगा, इतना ही। और यदि कोई इतना ज़्यादा इंटेलिजेंट है तो वो LSA करेगा ही नहीं, और किया हुआ है और वो इतना इंटेलिजेंट है तो वो रुका नहीं होगा, कहीं अच्छी फर्स्ट ग्रेड या सेकंड ग्रेड की जॉब पा चुका होगा या पालेगा, उसको विश्वास होता है। तो यहाँ पर जो बच्चे, जो स्टूडेंट्स इस एग्जाम को फेस करेंगे वो लगभग समान शिक्षा प्राप्त किए हुए हैं। तो इन चीज़ों को हमको दिमाग में रखना है कि किसी ने कुछ अदर कंपटीशंस, स्टेट कंपटीशंस की तैयारी की है मान लो, तो वो कोई बात नहीं, उसकी जीके स्ट्रांग होगी, लेकिन इन छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर के हम 10 से 15 दिन वेस्ट कर देते हैं जो नहीं करने चाहिए।
आप में से कुछ बच्चे तो दीपावली पर पढ़ रहे होंगे और कुछ बच्चे दीपावली के चार पाँच दिनों में काफ़ी टाइम भी कईयों ने बिगाड़ा होगा। तो अब वो समय नहीं है, क्योंकि ये भर्तियाँ लगभग विभाग को संतृप्त करती जा रही हैं। और अदर स्टेट्स की कंडीशंस देखो आप, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, वहाँ के स्टूडेंट्स, उत्तर प्रदेश, वहाँ के स्टूडेंट्स से एक बार बात करना, महाराष्ट्र 200-300 सीट निकलती है वहाँ पर, और उनमें भी इतना कंपटीशन होता है जो कि आप सोच नहीं सकते, इतना लेवल का क्वेश्चन आता है। हरियाणा और मध्य प्रदेश में तो उसी डिप्लोमा के एग्जाम में डॉक्टर भी बैठते हैं, B V S C and D H. तो उनसे कंपटीशन करना जी, एक ने पाँच साल और सात साल की पढ़ाई की है और एक बच्चा दो साल का डिप्लोमा मात्र करके, तो अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता है। राजस्थान के विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा सुनहरा मौका है और अपना, अपनी मेहनत से, अपनी लगन से, अपने प्रयासों से, अपनी प्रैक्टिस से इस भर्ती में एक सीट हासिल कीजिए, अपने परिवार को खुशी दीजिए। इससे बड़ी खुशी शायद ही कुछ होगी इस जमाने में। आप यदि करोड़ों रुपए कहीं से कमा लाते हो या कुछ कर लेते हो, उससे भी बड़ी खुशी वर्तमान में गवर्नमेंट जॉब की होती है और होनी भी चाहिए, क्योंकि एक लाइफ का पैटर्न एक निश्चित हो जाता है। भले पैसे कम मिले लेकिन मिलते नियमित हैं, भविष्य की निश्चितता होती है, व्यक्ति को गलत चीजों में जाने से रोकती है गवर्नमेंट जॉब। और <laughs> एक तरह से वर्तमान में अपने परिवार का पालन पोषण कर मोक्ष को प्राप्ति, सोच लीजिए आप कि कितना हम बखान कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि एक शांत जीवन जीने के लिए जरूरी है। तो <clears throat> बच्चों, LSA 2025 के लिए हम नियमित रूप से ऑनलाइन क्लासेस इसी प्लेटफॉर्म से आपको प्रोवाइड करेंगे और ऑनलाइन क्लासेस में जो प्रारूप है वो यही रहेगा। स्टार्टिंग के दो घंटे का रहेगा वेटनरी की क्लासेस, उसके बाद राजस्थान कला संस्कृति और उसके बाद राजस्थान की ज्योग्राफी। ये पैटर्न जो सिलेबस वर्तमान में हमारे पास है उसके अकॉर्डिंग हमारा चलेगा।
तो धीरे धीरे हम बीच बीच में आपको और बातें भी बताते रहेंगे और मोटिवेशन भी आपको करेंगे। डीमोटिवेट ही करना हमारा काम नहीं है, हम मोटिवेशन भी देते हैं। टारगेट आप फिक्स कीजिए, लक्ष्य अपना फिक्स कीजिए, जो भी जहाँ भी है, किसी को कहाँ पढ़ना है कहाँ नहीं पढ़ना है, उन चीज़ों में आप अपने आप पर विश्वास करके और पहले सेटिस्फाई होइए, उसके बाद अपना अध्ययन पर ध्यान दीजिए। देखिए, जरूरी नहीं है कि आप अपने शहर या गांव को छोड़ें, आप वहीं बैठे बैठे भी तैयारी कर सकते हैं और अच्छी कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।